हड्डियों का या फिर जोड़ों का टीबी किसी भी और नॉर्मल टीबी की तरह है, जो कि धीरे धीरे बढ़ता है। इससे मरीज़ को दर्द होना, सूजन आना या फिर उस जगह का मूवमेंट कम होना जैसे सिम्टम्स हो सकते हैं। टीबी घुटने को, हिप को, स्पाइन को, शोल्डर को या शरीर की किसी भी हड्डी को इन्वॉल्व कर सकता है। नॉर्मली ये टीबी की बीमारी हमें उन लोगों में ज़्यादा मिलती हैं जो अल्कोहल लेते हों या ऐसी जगहों पर रहते हैं जो साफ़ सुथरी नहीं है या जिनके परिवार में कोई टीबी का मरीज़ हो। टीबी पूरी तरह से ठीक हो सकता है। इसके लिए हम मरीज़ को करीब नौ महीने से लेकर एक साल तक दवाइयाँ देते हैं और साथ ही जिस जोड़ में या जिस हड्डी में ये टीबी हुआ होता है उसको हम एक्सरे या एमआरआई करके देखते हैं कि उसमें डिस्ट्रक्शन है कि नहीं। डिस्ट्रक्शन मतलब उस वहाँ के उस हड्डी को डैमेज हो रहा है कि नहीं। अगर हम टीबी जल्दी पकड़ लेते हैं तो ये दवाइयों से ही पूरी तरह से ठीक हो जाता है। लेकिन अगर जैसे नी का या हिप का कोई ऐसा टीबी है जो लेट हमको पता चला और टीबी एक लिमिट से ज़्यादा बढ़ गया है, अगर हड्डियों को गलाने लग गया है या वहाँ पे सूजन बहुत है, पस भर गया है, तो हमें सर्जरी करके वहाँ पे चीरा दे के उस पस को निकालना पड़ता है और हम उस जोड़ को अच्छे से धो देते हैं। टीबी अगर हम टाइमली ट्रीट करें तो पूरी तरह से ठीक हो जाता है और जोड़ डैमेज नहीं होता। अगर जोड़ काफ़ी टाइम तक टीबी बैक्टीरिया से डैमेज होता रहा और उसमें दवाइयाँ लेट शुरू हुई तो कभी-कभी जोड़ इतना डैमेज हो जाता है कि फिर हम उसको सफाई करके भी पूरी तरह से ठीक नहीं कर पाते। उस केस में हमें देखना पड़ता है कि जोड़ कितना ख़राब है। नॉर्मली अगर जोड़ एक हद से ज़्यादा ख़राब हो जाता है तो उसका मूवमेंट कम हो जाता है, उसमें सूजन रहती है और मरीज़ का चलना उठना मुश्किल हो जाता है। तब हमें कभी-कभी उस वहाँ पे उस जोड़ में जो डैमेज टिश्यू है उसको हटाना पड़ता है ऑपरेशन करके, या अगर अंदर फाइब्रोसिस या एडिशंस जो कि जोड़ को जकड़ लेते हैं ऐसी चीज़ें बन जाती हैं तो उनको हमें ऑपरेशन से खोलना पड़ता है। रेयरली अगर जोड़ बिल्कुल ही ख़राब हो गया होता है तो हम वहाँ पे ऐसी सर्जरी करते हैं जिससे कि एक प्रॉपर हड्डी बन जाए जिस पे कि मरीज़ वेट दे पाए और चल पाए। इसे हम आर्थ्रोडेसिस भी कहते हैं। अगर ज़रूरत लगती है और वहाँ के टिश्यू इतने ठीक हों कि हमें अलाउ करते हों तो हम कभी-कभी उसमें ऐसी भी सर्जरीज़ करते हैं जिस इनको कि हम मोशन प्रिजर्विंग सर्जरीज़ कहते हैं, ताकि मरीज़ चल फिर पाए, वो जोड़ मुड़े, मुड़े भी और मरीज़ को एक नॉर्मल लाइफ मिले। अगर आप या आपके परिवार में किसी को भी हड्डी का या जोड़ों का टीबी है तो उसे बिल्कुल इग्नोर ना करें, जल्दी से जल्दी उसका इलाज शुरू कराएं। ये पूरी तरह से ठीक हो सकता है। इसमें ज़रूरी चीज़ ये है कि जल्दी से जल्दी इलाज शुरू हो, दवाइयाँ चलें और हम उस जोड़ का मूवमेंट प्रिजर्व करके रखें। अगर उस जोड़ को हम वैसे ही जमने देते हैं तो धीरे-धीरे मूवमेंट ख़त्म हो जाता है और वो एक डिफॉर्मिटी की पोजीशन में रह जाता है, जिससे कि मरीज़ का चलना मुश्किल हो जाता है। अगर आपको कभी भी लगता है कि कहीं पे या किसी आपके परिवार में किसी को टीबी है तो फ़ौरन अपने डॉक्टर को दिखाएं, टीबी की दवाई शुरू कराएं और अगर जोड़ हद से ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहा है तो किसी ऑर्थोपेडिक सर्जन से तुरंत कंसल्ट करें। Thank you.